नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको BA 1st year के 1st semester में आपका जो सब्जेक्ट है हिंदी, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो कि बीए एग्जाम में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और BA 1st year के 1st semester में आपका जो सब्जेक्ट है हिंदी, उसके अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बता दूँ कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्न बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। यहाँ पर दोस्तों अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, आदिकालीन सामान्य प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। यानी कि दोस्तों पहले क्वेश्चन में कह रहा है कि जो आदिकालीन सामान्य प्रवृत्ति है, यहाँ पर दोस्तों आपको आदिकालीन सामान्य प्रवृत्तियों का उल्लेख करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी साहित्य के किस युग को स्वर्ण युग कहा जाता है, स्वर्ण युग कहने के आधार स्पष्ट कीजिए। यानी कि दोस्तों दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो हिंदी साहित्य है, हिंदी साहित्य के किस युग को स्वर्ण युग कहा जाता है और स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है, स्वर्ण युग कहने के आधार को क्या करना है, स्पष्ट करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, नाथ साहित्य का प्रथम कवि किसे माना जाता है। यानी कि तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो नाथ साहित्य है, नाथ साहित्य का प्रथम कवि किसे माना जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि जो नाथ साहित्य होता है, नाथ साहित्य का प्रथम कवि किसे माना जाता है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, गुरु के बारे में गोरखनाथ के क्या विचार है। यानी कि दोस्तों जो गोरखनाथ हैं, गुरु के बारे में गोरखनाथ के क्या विचार है, यहाँ पर दोस्तों आपको गोरखनाथ के विचारों के बारे में बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सूरदास का जन्म कहाँ हुआ था। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको पांचवें क्वेश्चन बताना है कि जो सूरदास जी हैं, सूरदास जी का जन्म कहाँ हुआ था। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, तुलसीदास की मृत्यु कब हुई थी। यानी कि जो तुलसीदास हैं, तुलसीदास की मृत्यु कब हुई थी, यहाँ पर दोस्तों आपको छठे क्वेश्चन बताना है कि तुलसीदास की मृत्यु कब हुई थी। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कवितावली में छंदों की संख्या कितनी है। यानी कि जो कवितावली है, कवितावली में छंदों की संख्या कितनी है। यहाँ पर दोस्तों आपको सातवें क्वेश्चन बताना है कि जो कवितावली है, कवितावली में छंदों की संख्या कितनी है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कबीर की रचनाओं का पहला संग्रह क्या है। यानी कि जो कबीर दास जी हैं, कबीर की रचनाओं का पहला संग्रह क्या है। यहाँ पर दोस्तों आपको कबीर की रचनाओं का पहला संग्रह बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, जयशंकर प्रसाद की कौन सी रचना अतुकांत है। जयशंकर प्रसाद की कौन सी रचना अतुकांत है। यहाँ पे दोस्तों आपको बताना है कि जो जयशंकर प्रसाद है उनकी कौन सी रचना अतुकांत है।
अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, निराला ने कौन कौन से उपन्यास लिखे हैं। यानी कि जो निराला जी हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि निराला ने कौन कौन से उपन्यास लिखे हैं। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, बादल को घिरते देखा है कविता किस प्रकार की कविता है। यानी कि दोस्तों आपका जो कविता है बादल को घिरते देखा है, यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि जो कविता है बादल को घिरते देखा है किस प्रकार की कविता है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, महादेवी वर्मा की रचनाओं का उल्लेख कीजिए। यानी कि दोस्तों जो महादेवी वर्मा है, यहाँ पर दोस्तों आपको महादेवी वर्मा की रचनाओं का उल्लेख करना है। ये दोस्तों आपके टोटल बारह क्वेश्चन होंगे जो कि आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब दोस्तों आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, नागा अर्जुन को जन कवि क्यों कहा जाता है। यानी कि दोस्तों जो नागा अर्जुन है, नागा अर्जुन को जन कवि क्यों कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको पहले प्रश्न बताना है कि नागा अर्जुन को जन कवि क्यों कहा जाता है। अब दोस्तों अगले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, दूसरा प्रश्न दिया हुआ है, महादेवी वर्मा के काव्य में विरहानुभूति शीर्षक पर एक टिप्पणी लिखिए। यानी कि दोस्तों दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो महादेवी वर्मा के काव्य हैं, महादेवी वर्मा के काव्य में जो विरहानुभूति शीर्षक है, यहाँ पर दोस्तों आपको महादेवी वर्मा के काव्य में विरहानुभूति शीर्षक पर क्या करना है, टिप्पणी लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ, ध्यान से देखिए। यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रसाद के प्रकृति चित्रण की विशेषताएं बताइए। यानी कि जो प्रसाद है, यहाँ पर दोस्तों आपको प्रसाद के प्रकृति चित्रण की विशेषताएं बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, घनानंद की भाषा पर प्रकाश डालिए। यानी कि दोस्तों जो घनानंद है, यहाँ पर दोस्तों कह रहा है कि घनानंद की भाषा पर क्या करना है, प्रकाश डालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, तुलसी की समन्वय भावना पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। यानी कि जो तुलसीदास जी हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको तुलसी की समन्वय भावना पर क्या करना है, संक्षिप्त निबंध लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, कबीर की भाषा पर प्रकाश डालिए। यानी कि जो कबीरदास जी हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको कबीरदास जी की भाषा पर क्या करना है, प्रकाश डालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सूरदास वियोग श्रृंगार के विलक्षण कवि है, सिद्ध कीजिए। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको सिद्ध करना है कि जो सूरदास जी हैं, सूरदास जी वियोग श्रृंगार के विलक्षण कवि हैं, ये दोस्तों आपको सिद्ध करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अमीर खुसरो लोक संवेदना के कवि है, स्पष्ट कीजिए। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको स्पष्ट करना है कि जो अमीर खुसरो हैं, अमीर खुसरो लोक संवेदना के कवि है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतेंदु और हिंदी नव जागरण का विवेचन कीजिए। यानी कि दोस्तों नौवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो भारतेंदु है और जो हिंदी नव जागरण है, यहाँ पर दोस्तों आपको भारतेंदु और हिंदी नव जागरण के क्या करना है, विवेचना करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रगतिवाद की प्रमुख विशेषताएं बताइए। यानी कि दोस्तों दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रगतिवाद है, प्रगतिवाद की कौन कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको प्रगतिवाद की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके दस क्वेश्चन हो गए जो कि आपके लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। अब दोस्तों आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, धूमिल का काव्य आदोपांत जन चेतना से व्याप्त है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। यानी कि दोस्तों पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जो धूमिल का काव्य आदोपांत है, धूमिल का काव्य आद्योपांत जन चेतना से व्याप्त है, इस कथन की क्या करना है, समीक्षा करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, सिद्ध कीजिए कि प्रसाद जी छायावादी काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि है। यानी कि दोस्तों दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रसाद जी है, यहाँ पर दोस्तों आपको सिद्ध करना है कि प्रसाद जी छायावादी काव्य धारा के क्या है, प्रतिनिधि कवि है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, बिहारी रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि हैं, प्रमाणित कीजिए। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको प्रमाणित करना है कि जो बिहारी हैं, बिहारी क्या है, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि हैं। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, नागमती के विरह वर्ण की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। यानी कि दोस्तों चौथे क्वेश्चन में कह रहा है कि जो नागमती है, यहाँ पर दोस्तों आपको नागमती के विरह वर्ण की विशेषताओं पर प्रकाश डालना है। अब दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की बात की जाए, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के लास्ट क्वेश्चन की बात की जाए पांचवें क्वेश्चन की, तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सूरदास का वात्सल्य वर्णन हिंदी साहित्य की अमूल्य निधि है, कथन की समीक्षा कीजिए। यानी कि दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि जो सूरदास का वात्सल्य वर्णन है हिंदी साहित्य का अमूल्य निधि है, इस कथन की क्या करना है, समीक्षा करना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके पांच क्वेश्चन होंगे जो कि आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्न बता दिए। तो आप इन प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिला करके याद कर लीजिएगा, या फिर अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको अगली वीडियो में दे दूंगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।